हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका english advantage की online classes में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे previous year questions SSC CGL के लिए, और ये SSC CGL 2017 tier 1 and tier 2 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। और एट द सेम टाइम सभी एग्जाम्स के लिए, SSC के सभी एग्जाम्स के लिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, चाहे वो CGL हो, चाहे एमटीएस हो, चाहे सीपीओ हो। और यहाँ पर मैंने टाइम इंडिकेट किया है कि इंग्लिश के सेक्शन के लिए आपको केवल 12 मिनट का टाइम लेना है, जिसमें आपको 25 क्वेश्चन को सॉल्व करना है और इस हिसाब से आपको 28 सेकेंड एक क्वेश्चन को देना है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है इंग्लिश सेक्शन के लिए, क्योंकि सिंपल क्वेश्चन आते हैं, अ, CGL exam में, पर्टिकुलरली tier 1 में। और इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी हो आपकी तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, इन क्वेश्चंस को देखते हैं। लेकिन शुरुआत करने से पहले यहाँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा। हमने SSC CGL 2017 के लिए जो स्टूडेंट 100% सेलेक्ट होना चाहते हैं, सक्सेस लेना चाहते हैं, सीरियसली स्टडी करना चाहते हैं, उनके लिए SSC CGL 2017 का एक टारगेट बैच हमने स्टार्ट किया है। इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें हम पूरी तरीके से कॉम्प्रिहेंसिवली आपको पढ़ाएंगे, पूरी तरीके से एग्जाम ओरिएंटेड पैटर्न पर पढ़ाएंगे। पूरा grammar आपका कवर होगा, पूरा वोकेबलरी कवर होगा, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस इसमें कवर होंगे आपके। तो ये बहुत ही यूज़फुल आपके लिए क्लास, अ, साबित होंगी। और इस क्लास को ज्वाइन करने के बाद आपको कहीं भी भटकने की ज़रूरत नहीं है, आपको कहीं भी कोचिंग नहीं जाना, कोई भी किताब नहीं पढ़नी, कोई भी मैगजीन नहीं पढ़नी। इंग्लिश का पूरा सेक्शन tier 1, tier 2 और टीयर 3 तक का हम आपको कवर कर पाएंगे और बहुत ही कम फीस में। इसकी ना के बराबर फीस है, जो कि कोई भी स्टूडेंट अफोर्ड कर सकता है। फ़ी मैंने यहाँ पर इंडिकेट की है, आप देख सकते हैं। और सिंपल इसका प्रोसेस है, यहाँ पर साइट पर जाना है bankers point dot O R G पर, यहाँ पर आप फ्री में साइन अप करिए, फिर लॉग इन करिए, कोर्स अपना चूज़ करिए और पेटीएम से या ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं आप डेबिट कार्ड से। और जैसे ही आप, आपका पेमेंट, अ, एक्सेप्ट होता है, क्लासेस वहाँ पर देखने लगेंगी आपको। सिलेबस एक सेक्शन होता है वहाँ पर, सिलेबस पर आप क्लिक करिए, लेसन 1, लेसन 2, लेसन 3, इस तरीके से क्लासेस देखने लगेंगी और उन क्लासेस को आप ज्वाइन कर सकते हैं, देख सकते हैं। एक ही क्लास को आप, अ, कितनी भी बार आप देख सकते हैं। डेली एक क्लास अपलोड होगी, अ, 12 बजे, जिसमें 2 चैप्टर आपके कवर होंगे और उस क्लास को आप कितनी भी बार देख सकते हैं 4 महीने तक। और पूरा इसमें tier 1, tier 2 और टीयर 3 का इसमें पूरा सिलेबस कवर होगा और डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी। तो जो स्टूडेंट सेलेक्ट होना चाहते हैं SSC CGL 2017 में, उनके लिए एक बेहतरीन स्टेप हो सकता है और आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं bankers point dot O R G पर। कोई भी आपका डाउट है तो मुझे आप कॉल करें और मैं उसका जवाब आपको दूंगा। यहाँ से हम, अ, शुरू करते हैं क्वेश्चंस को। जेटिसन का क्या मतलब है? जेटिसन का मतलब है किसी चीज़ को रिजेक्ट कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर चूंकि आपको एंटोनिम चाहिए तो एंटोनिम इसका होगा एक्सेप्ट, तो एक्सेप्ट यहाँ पर आंसर होगा। कंसेंट का मतलब है सहमति, प्रिजर्व का मतलब है बचाना।
एमिलियोरेट का मतलब होता है इंप्रूव करना और वर्सन का मतलब होता है बद से बदतर कर देना, तो वर्सन इसका आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं सूद, इसका आपको एंटोनिम बताना है। सूद का मतलब है किसी चीज़ को शांत करना या चोट को या दर्द को शांत करना। तो चार ऑप्शन दिए हैं इसमें, नेचुरल, ऑड, मिटिगेट और एजिटेट। मिटिगेट का मतलब होता है कम करना, तो मिटिगेट तो यहाँ पर इसका सिनोनिम हो जाएगा, तो एजिटेट इसका सही आंसर यहाँ पर होगा। डेवस्टेशन का क्या मतलब है, यहाँ पर आपको एंटोनिम चाहिए। डेवस्टेशन का मतलब है बर्बाद करना, डिस्ट्रक्शन इसका सिनोनिम होगा। और प्रोडक्शन का मतलब होता है क्रिएट करना, तो प्रोडक्शन यहाँ पर इसका एंटोनिम होगा। ऑब्वियस का मतलब है, अ, एकदम क्लियर, प्रोवोकेशन का मतलब है भड़काना। नॉन कन्फर्मिस्ट, ये 2016 में CGL में पूछा गया है। नॉन कन्फर्मिस्ट का एंटोनिम क्या होगा? नॉन कन्फर्मिस्ट ऐसा व्यक्ति होता है जो ट्रेडिशनल नहीं होता, जो कन्वेंशनल नहीं होता, तो इसलिए कन्वेंशनल जो होगा इसका एंटोनिम होगा। परवेसिव जो सब जगह फैला हुआ है, इमिनेंट का मतलब इनबिल्ट और परमानेंट मतलब जो हमेशा के लिए है। डिबेकल का, आ, सिनोनिम क्या होगा? डिबेकल का मतलब होता है पूरी तरीके से पराजित हो जाना, तो यहाँ पर डाउनफॉल इसका सिनोनिम होगा। डिस्कम्फीचर का मतलब है एम्बेरसमेंट, डीजनरेशन का मतलब कम होते जाना, घटते जाना, डिक्लाइन का मतलब नीचे आना, काफ़ी क्लोज वर्ड इसमें दिए हैं, तो सही इसका आंसर होगा डाउनफॉल। नेक्स्ट देखते हैं ऑस्ट्रेसाइज, किसी को, अ, देश से या, या समाज से बाहर निकाल देना, उसको हम बोलते हैं ऑस्ट्रेसाइज। तो बैनिश, बिगाइल, बिलिटिल और बिसीज, चार ऑप्शन दिए हैं इसमें। बैनिश इसका आंसर होगा। बिलिटिल का मतलब, अ, किसी को नीचा दिखाना, बिसीज का मतलब सराउंड करना या इंसर्कल करना, बिगाइल का मतलब है ललचाना। तो ऑस्ट्रेसाइज का जो सही आंसर होगा वो होगा बैनिश। नेक्स्ट देखते हैं प्रोफिलैक्टिक। प्रोफिलैक्टिक मतलब जो बीमारी से आपकी रक्षा करता है, तो प्रिवेंटिव यहाँ पर सही सिनोनिम होगा इसका। परगेटिव जो पेट साफ करता है, टॉक्सिक मतलब जो जहरीला है, एंटागोनिस्टिक मतलब जो थोड़ा सा दुश्मनीपूर्ण है या हॉस्टाइल है। कॉडल का मतलब क्या है? कॉडल का मतलब किसी को बहुत ज़्यादा लाड़ प्यार करना, पैम्पर करना या ओवर प्रोटेक्ट करना, तो प्रोटेक्ट यस का आंसर होगा यहाँ पर। हडल का मतलब, अ, क्राउड टुगेदर होता है, साथ में मिलकर खड़े हो जाना, हडल उसको हम बोलते हैं। कॉन्स्ट्रेंट, कॉन्स्ट्रेंट या कॉन्स्ट्रेन का मतलब क्या है? कॉन्स्ट्रेन का मतलब है रोक कर रखना या रिस्ट्रिक्ट करना किसी चीज़ को, तो रिस्ट्रिक्ट यहाँ पर आंसर होगा आपका। कॉन्ट्राडिक्ट का मतलब है मतभेद होना या किसी का विरोध करना, ऑब्स्ट्रक्ट का मतलब रोकना। ठीक है, यहाँ से आपका सेकंड सेक्शन स्टार्ट हो गया। स्पॉटिंग एरर क्वेश्चंस हैं ये। Although I have never seen the girl before I recognise her at once.
at once from her photograph. At once का मतलब होता है तुरंत। हालांकि मैंने उस लड़की को देखा नहीं था, लेकिन उसके फ़ोटो से उसको मैं तुरंत पहचान गया। तो इस सेंटेंस को यदि आप हिंदी में भी करेंगे तो हिंदी में इसका अर्थ साफ निकल के आ जाएगा कि हालांकि मैंने उस लड़की को देखा नहीं था, यानी यहाँ पर आपको इसको पास्ट टेंस में बोलना पड़ेगा। Although I had never seen the girl before, uh, I recognized her at once from her photograph. और बिफोर का प्रयोग हम पास्ट परफेक्ट टेंस में करते हैं, ये भी एक ट्रिक है। तो यहाँ पर हैव के स्थान पर आपको बोलना पड़ेगा हैड, और ए इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। There was a comparison between you and he. तो बिटवीन के बाद जो प्रोनाउंस आते हैं, बिटवीन के बाद और लेट के बाद, उनको हम ऑब्जेक्टिव केस में लगाते हैं। तो ऑब्जेक्टिव केस ही का क्या होगा? ही का ऑब्जेक्टिव केस होगा हिम। तो सी यहां पर आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, ये काफी अच्छा क्वेश्चन है, 2016 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। He flowed into a rage at the very sight of that man. इस सेंटेंस का मतलब क्या है? इस सेंटेंस का मतलब है कि जैसे ही उसने उस व्यक्ति को देखा, एकदम से वो गुस्से में आग बबूला हो गया, एकदम से गुस्से में आ गया। वो गुस्से में, रेज का मतलब होता है गुस्सा, तो गुस्से में वो बह गया। तो ये फ्लो की जो सेकंड फॉर्म है ये गलत लिखी है यहाँ पर, फ्लू एक्चुअली होगा यहाँ पर, एफ एल ई डब्ल्यू, ये वर्ड यहाँ पर गलत है, ठीक है। तो ए इसमें आपका आंसर होगा। When one is trying to swim, one must keep one's mouth above. जब एक व्यक्ति तैरने की कोशिश करता है तो उसको अपना मुंह ऊपर की तरफ रखना चाहिए या ऊपर रखना चाहिए। तो अपना मुंह बोलने के लिए हमको यहाँ पर पजेसिव केस का इस्तेमाल करना पड़ेगा, और वन का जो पजेसिव केस होता है वो ओ एन ई और उसमें अपोस्ट्रोफी एस लग के बनता है, ठीक है। वंस नहीं, ये वंस जो लिखा हुआ है यहाँ पर ये गलत है। ये वंस जो लिखा हुआ है इसका मतलब बार, ठीक है। तो इसकी जगह आपको क्या लिखना है, ओ एन ई, ठीक है, और उसमें जो अपोस्ट्रोफी एस लगता है, ठीक है, ये वाला वंश यहां पर आएगा, ये वाला वंश यहां पर गलत है, जिसका मतलब होता है एक बार। तो सी यहां पर आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। Ambition is one of those passions that is never satisfied. ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है, और इस तरह के क्वेश्चन में जिसमें वन ऑफ हम बोलते हैं, वन ऑफ के, वन ऑफ के बाद यहाँ पर हम प्लूरल नाउन लगाते हैं, लेकिन इसमें एंटीसीडेंट के बाद जो, जो वर्ब लगती है, ठीक है, वो प्लूरल में आती है, क्योंकि यहाँ पर आपका जो सब्जेक्ट है, जो आपका जो एंटीसीडेंट है, मतलब दैट से पहले जो वर्ड लगा है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर इज एम आर आएगा। तो दैट से पहले वर्ड जो लगा है वो पैशंस है और पैशंस प्लूरल है, तो इसलिए यहाँ पर आपको इसकी जगह यहाँ पर आपको बोलना पड़ेगा आर।
और सी इसमें आपका आंसर होगा। इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आता है तो उसको इसी तरीके से आप सॉल्व करें और आपका क्वेश्चन बिल्कुल सही होगा। 16 देखते हैं, ये फिलर्स के क्वेश्चन है, ही इज कनेक्टेड। देखिए कितना छोटा सा क्वेश्चन है लेकिन काफ़ी कंफ्यूजिंग वर्ड इसमें दिए हैं, रिस्पेक्टिवली और रिस्पेक्टिव, रिस्पेक्टेबली, रिस्पेक्टेबल। रिस्पेक्टेबल, रिस्पेक्टेबली का मतलब होता है, देखिए यहाँ पर ये जो लिखा है ना पहला वर्ड रिस्पेक्टिवली, रिस्पेक्टिवली का मतलब ज-, होता है जैसे, अ, क्रमशः, किसी चीज़ का हम ऑर्डर बताते हैं तो उस सेंस में हम इसको यूज़ करते हैं। अ, जैसे यदि मैं बोलूं कि value of A and B are 40 and 50, ठीक है, value of A and B are 40 and 50 respectively, मतलब इसका मतलब ये हुआ कि ए की वैल्यू 40 है और बी की वैल्यू 50 है, तो उस सेंस में हम इस, इस वर्ड को यूज करते हैं। रिस्पेक्टिव का मतलब होता है अपना अपना। जैसे यदि मैं आपसे बोलूं कि टेक योर रिस्पेक्टिव सीट्स, मतलब अपनी अपनी सीट पर आप बैठ जाइए। रिस्पेक्टेबल का मतलब होता है आदरपूर्ण, और यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर ये वर्ब है कनेक्टेड, ठीक है, तो यहाँ पर इसके लिए वैसे ये एडजेक्टिव की तरह यूज हो रहा है यहाँ पर, तो यहाँ पर आप ये वाला वर्ड आप लगा सकते हैं रिस्पेक्टेबली कनेक्टेड, ठीक है। तो ये एक्चुअली एडजेक्टिव की तरह यहाँ पर यूज हो रहा है कि ही इज कनेक्टेड, ही की विशेषता बता रहे हैं कि ही इज कनेक्टेड। तो कनेक्टेड एडजेक्टिव को हम मॉडिफाई कर रहे हैं इस एडवर्ब से कि वो कनेक्टेड तो है लेकिन कैसे कनेक्टेड है, वो बहुत सम्मानजनक रूप से कनेक्टेड है, सम्मानजनक लोगों से उसकी, उसका कनेक्शन है, उसका नेटवर्क है। तो रिस्पेक्टेबली यहाँ पर आपका सही वर्ड होगा, सी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। 17 देखते हैं, ही द लो पे, ये क्वेश्चन, अ, 2016 में ये पूछा गया है। तो देखिए यदि आप प्रेजेंट टेंस में इसको यूज करते हैं मोन और कंप्लेन, तो दोनों में इसमें एस चाहिए, ठीक है, तो दोनों में इसमें एस नहीं है तो ये गलत हो गए आपके। और रैन आफ्टर का मतलब होता है किसी चीज़ के पीछे भागना, तो लो पे के पीछे भागना का कोई सेंस नहीं है, तो इसलिए इसका आंसर होगा grumbled at. He grumbled at the low pay, मतलब उसने शिकायत की कि कम सैलरी की उसने शिकायत की। तो ग्रम्बल्ड मतलब पास्ट टेंस में है और एट इसके बाद आता है, तो ग्रम्बल्ड एट यहाँ पर बिल्कुल सही है। ये 2016 का क्वेश्चन है। As he got older his belief in these principles did not, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मतलब जैसे जैसे वो, अ, अ, जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ती गई, उसका जो बिलीफ था इन प्रिंसिपल्स में वो कमजोर नहीं पड़ा। ये सेंटेंस का मतलब है। तो विदर का मतलब होता है मुरझाना, तो इस सेंस में हम विदर को यूज नहीं करेंगे। डिदर का मतलब होता है हेजिटेट करना, शेक का मतलब है हिलना या हिलाना, और वेवर का मतलब है कमजोर पड़ना, वेवर, ठीक है। तो वेवर यहां पर आपका सही आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। Everyone in this world is accountable. Accountable के बाद हम क्या वर्ड लगाते हैं? अकाउंटेबल के बाद हम टू लगाते हैं और एक्शन से पहले हम फॉर लगाते हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा बी, ये वाला आपका आंसर इसमें होगा। ट्वेंटियथ देखते हैं। Your father used to be the principal of this college. ये पास्ट टेंस में है और अफर्मेटिव सेंटेंस है, तो इसका जो क्वेश्चन टैग बनेगा वो निगेटिव में बनेगा और निगेटिव इसमें ये वाला बनेगा, पास्ट टेंस में निगेटिव, तो डिंट ही होगा इसका आपका आंसर। ट्वेंटी फर्स्ट देखते हैं। ये, अ, यहाँ पर आपको वो बताना है, वन वर्ड बताना है। One who hides away on a ship to obtain a free passage, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो शिप में छुप के बैठ जाता है ताकि उसको फ्री में यात्रा करने को मिल सके, तो इसको हम बोलेंगे stow away. Ship, ship right जो शिप को, शिप को बनाता है हम बोलते हैं शिप राइट। कंपोजिटर जो कंपोजिशन को करता है, स्टॉकर मतलब जो स्टॉक इकट्ठा करता है, तो स्टो अवे यहाँ पर सही आंसर होगा। हैम एंड हॉ क्या मतलब है इसका? हैम एंड हॉ का मतलब है जब आप इनडिसाइसिव रहते हैं, जब आप हेजिटेंट रहते हैं, तो उसको हम बोलते हैं हैम एंड हॉ। सर्कमस्टेंशियल का मतलब है इंसिडेंटल, जो चीज़ सेकेंडरी है, ठीक है, या इंसिडेंटल है, जो चीज़ इन्फिरेंशियल है, जो निष्कर्ष को निष्कर्ष निकाला है उसको हम बोलते हैं सर्कमस्टेंशियल। डेरिवेटिव मतलब जो ओरिजिनल नहीं है, सजेस्टिव मतलब जो सजेस्ट करती है किसी चीज़ को। तो यहाँ पर हैम एंड हॉ का मतलब होगा इनडिसाइसिव। प्रोज एंड कॉन्स 2016 में यह पूछा गया है। प्रोज एंड कॉन्स का मतलब होता है किसी भी चीज़ के फायदे और नुकसान, यानी एडवांटेज और डिसएडवांटेज। कॉन आर्टिस्ट मतलब जो जादू वगैरह दिखाते हैं, प्रोफेशनल्स नहीं होगा। अराइवल एंड डिपार्चर को हम टू एंड फ्रो बोलते हैं। 24, a remedy for all disease. A remedy for all disease, purgative जो पेट साफ करता है या लैक्सेटिव भी उसको बोलते हैं, तो परगेटिव नहीं होगा। प्यूनिटिव मतलब बहुत ज़्यादा सीवियर या कड़ा, एंटीबायोटिक जो बैक्टीरिया से लड़ता है। पेनेसिया यहाँ पर आपका आंसर होगा, रामबाण औषधि जिसको हम बोलते हैं। और of the highest quality, of the highest quality के लिए रिएक्टिव, पेनल्टीमेट, अपेक्स मतलब सबसे ऊंचा, हाईएस्ट पॉइंट के लिए यूज करते हैं, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा सुपरलेटिव। ठीक है, अपेक्स मिलता जुलता है लेकिन अपेक्स उस सेंस में यूज नहीं होता। पेनल्टीमेट का मतलब होता है सेकंड लास्ट, और रिएक्टिव यहाँ पर नहीं होगा। तो इस तरीके से ये प्रीवियस ईयर के रियल क्वेश्चंस हैं, इनसे डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी। और इसी तरह के काफ़ी सारे क्वेश्चन यदि आप करना चाहते हैं, फुल सॉल्यूशन आपका लेना चाहते हैं, पूरी grammar आप सॉल्व करना चाहते हैं, पूरी grammar, वोकेबलरी, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, मतलब इससे बाहर कहीं भी कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा, तो आप हमारा टारगेट बैच जरूर ज्वाइन करें। अभी ये बैच चल रहा है, काफ़ी स्टूडेंट इसमें जुड़ चुके हैं।
और इसमें अभी पंद्रह तारीख तक इसकी फ़ीस भी बहुत कम है, तो आप इसको तुरंत ज्वाइन करें और इसका फ़ायदा उठाएं। डेफिनेटली इससे आपको बहुत कॉन्फिडेंस आएगा और निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? यदि अच्छा लगा तो इसको आप लाइक करें, शेयर करें अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ और कमेंट करके मुझे बताएं। और अभी तक आपने यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, english advantage यूट्यूब चैनल को, तो ज़रूर आप हमारे साथ जुड़ें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को भी बताएं। डेफिनेटली उनका भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा इस चैनल को देखने से होगा। और सारे वीडियोस आप इस चैनल की देखें, पूरे पूरे वीडियोस देखें, तो डेफिनेटली आपका कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ेगा और निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। So thank you very much for watching this video. Thank you.